Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हो आप सब? I hope सभी लोग अच्छे होंगे और EPFO की तैयारी अपनी ज़ोरों शोरों से कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, MCQs हम Social Security पे कर रहे हैं, इंडस्ट्रियल रिलेशंस भी हमारा चल रहा है, गैप की भी वीडियोस आपको काफ़ी मिली हुई हैं और भी मिल जाएंगी। एक इंपॉर्टेंट एरिया जो आपके सिलेबस में है वो है Computer Applications का। और अगर आप अपना 2017 का पेपर देखते हो तो 2017 के पेपर में 5 क्वेश्चन जो हैं Computer Applications में से आपसे पूछे गए थे और एक कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के हिसाब से 5 क्वेश्चंस मतलब कि अच्छी खासी वेटेज है, एज मिल जाता है हमें कॉम्पिटिटर्स के मुकाबले, ठीक है। तो Computer Applications के अगर आप क्वेश्चन देखोगे पास्ट ईयर के तो जनरल से क्वेश्चन है, कोई बहुत ऐसे टेक्निकल क्वेश्चन नहीं है और जनरल क्वेश्चंस ही आएंगे, बेसिक क्वेश्चंस ही आएंगे। तो रिकमेंडेड आपको इस पर्टिकुलर एरिया के लिए ये है कि आप जितने हो सके MCQ सॉल्व करें एप्लीकेशंस के बेस्ड, ज़्यादा थ्योरी में घुसने की कोशिश ना करें, बहुत ज़्यादा थ्योरी टेक्निकल एरिया में घुसने की कोशिश ना करें क्योंकि वो आपको बेनिफिशियल नहीं रहेगा। ज़्यादा से ज़्यादा MCQs प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। और वो भी बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट या बहुत ज़्यादा टेक्निकल MCQs हैं तो उसमें भी आपको घुसने की जरूरत नहीं है, जनरल से क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जाएंगे। तो मेरी कोशिश ये रहेगी कि जितने हो सके मैक्सिमम आपको क्वेश्चंस कराने की कोशिश करूँ, ठीक है। एक वीडियो में 5 क्वेश्चंस कवर करेंगे Computer Applications के भी, और जितनी, अ, हो सकेंगी उतनी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस आपको देने की कोशिश करूँगा। प्रोसेस वही रहेगा, पहले आपके सामने क्वेश्चन आएगा, आपने वीडियो को पॉज करना है, 5 सेकंड 10 सेकंड अपने आप को देने हैं, खुद से आंसर करने की कोशिश करनी है और उसके बाद आगे बढ़ना है, ठीक है। चलिए पहला question, MS Word is an example of. MS Word किसका एग्जाम्पल है, ठीक है। ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, प्रोसेसिंग डिवाइस है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, इनपुट डिवाइस है। अब देखो ये बहुत बेसिक और बहुत ईजी क्वेश्चन है, ठीक है, बेसिक एंड इजी। इसको, इसके लिए कोई स्पेशलाइज्ड नॉलेज की जरूरत नहीं है क्योंकि कंप्यूटर लैपटॉप्स जनरली हम सब लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। और MS Word भी एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो हम लोग जनरली यूज़ करते हैं। ऐसा नहीं है कि we don't know about MS Word और we don't use MS Word, अपनी, अ, नॉर्मल रूटीन लाइफ में हम इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। तो MS Word क्या एग्जाम्पल है? देखो ये एक एप्लीकेशन है, ठीक है, एक सॉफ्टवेयर है, ठीक है। डिवाइस क्या होता है? डिवाइस बेसिकली एक हार्डवेयर होता है, जैसे आपका कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, ये आपके हार्डवेयर्स हैं। तो डिवाइस तो ये नहीं है, तो ऑप्शन 1 और बी तो हो नहीं सकता, ठीक है जी। Option A operating system. Operating system तो सिस्टम होता है जिसके ऊपर आपका पूरा कंप्यूटर या आपका स्मार्टफोन रन करता है, जिसको आप ओएस भी कहते हो, ठीक है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम भी इसका आंसर नहीं है। आंसर इसका क्या है? Application software. ये एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ये एक ऐप है। एप्लीकेशंस बेसिकली डिफरेंट पर्पसेस के लिए बनाई जाती हैं, डिफरेंट एप्लीकेशंस का डिफरेंट जो है ऑब्जेक्टिव होता है, वो आपको डिफरेंट चीज़ों में हेल्प करती हैं। तो MS Word is also a type of a application software. तो यहाँ पर आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, ठीक है। इसी तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता था कि MS PowerPoint, MS PowerPoint क्या है, एम एस एक्सेल क्या है, ठीक है। इस तरह से और भी क्वेश्चंस आपसे बन, बनाए जा सकते हैं सेम। तो आंसर उस केस में आपका क्या रहेगा, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर ही रहेगा। ओके, तो एम एस वर्ड और Microsoft Word is an application software developed by company Microsoft, और ये टाइप एंड सेव डॉक्यूमेंट्स करने में यूजर को हेल्प करता है। Alright, easy question. Now second question, थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन। दो हम डेली ये चीज अपनी नॉर्मल लाइफ में यूज करते हैं, पर फिर भी कई बार हमें नहीं पता होता है टर्म्स के बारे में स्पेसिफिक। तो कंट्रोल, शिफ्ट और ऑल्ट कीज जो आपके कीबोर्ड पर होती हैं, इनको कौन सी कीज कहा जाता है? Modifier keys, function keys, alpha numeric keys या फिर एडजस्टमेंट कीज। बताइए इनको कौन सी कीज कहा जाता है? थोड़ा सा टेक्निकल क्वेश्चन है। तो आंसर इसका क्या होगा? Option A, modifier key. Answer इसका क्या होगा? मॉडिफायर की। ठीक है जी, चलो देखते हैं मॉडिफायर की क्या होता है। तो ये सारी जो कीज हैं जो मार्क्ड हैं आपके सामने आपकी स्क्रीन के ऊपर, कंट्रोल, ऑल्ट, विंडोज का button, escape, print screen, scroll lock, pause break, तो ये सारे जो कीज होते हैं कीबोर्ड के ऊपर, इनको मॉडिफायर की कहते हैं। इनको मॉडिफायर की क्यों कहते हैं? अब अगर आप अपना कीबोर्ड यूज कर रहे हो तो आप उस पर कंट्रोल की प्रेस करो, कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। मतलब कि इंडिविजुअली कंट्रोल की से कुछ नहीं होता, लेकिन अगर आप कंट्रोल की को किसी दूसरी की के साथ कॉम्बिनेशन में यूज कर रहे हो, then there will be some action that will be perform. For example, आपने किसी टेक्स्ट को सिलेक्ट करके वहां पर कंट्रोल प्लस सी दबा दिया तो वो टेक्स्ट कॉपी हो जाएगा। फिर आपने कहीं और जाकर के कंट्रोल प्लस we दबा दिया तो वो जाकर के वहां पर पेस्ट हो जाएगा। आपने कंट्रोल प्लस पी दबा दिया तो जो आपकी स्क्रीन पे है वो प्रिंट हो जाएगा। यानी कि कंट्रोल बटन खुद से कुछ नहीं कर रहा, लेकिन अगर आप उसको किसी दूसरे की के साथ कॉम्बिनेशन में यूज कर रहे हो तो उसका कुछ पर्पज रहेगा। ऑलराइट, तो उसका कुछ पर्पस रहेगा। तो यही इस, इसीलिए इनको मॉडिफायर की कहा जाता है, क्योंकि ये कुछ ना कुछ मॉडिफिकेशन लेकर के आते हैं when used in combination with some other key. Alright, तो ये आसान सा क्वेश्चन है, ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन इसको नहीं कहेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A computer cannot boot if it does not have the computer cannot boot, computer cannot start, computer cannot operate, computer cannot function without what? It cannot function without a operating system, जिसको हम ओएस भी कहते हैं। आपके स्मार्टफोन्स हैं उनमें भी ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, आपके कंप्यूटर्स हैं, लैपटॉप्स हैं, उनमें भी ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। तो एक कंप्यूटर बिना ऑपरेटिंग सिस्टम के काम नहीं कर सकता। तो आंसर इस केस में क्या होगा? ऑप्शन सी। यहाँ पर ए लिखा हुआ है पर ये आंसर इसका सी होगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगेन वेरी जनरल क्वेश्चन, इसके लिए भी किसी को स्पेशलाइज्ड नॉलेज की जरूरत नहीं है, क्योंकि ईमेल एक ऐसी चीज है जो हम अपनी रेगुलर लाइफ में यूज करते ही करते हैं। ठीक है, आपने जब पेपर का फॉर्म भरा होगा तब भी आपने अपनी ईमेल आईडी डाली होगी। तो junk email is also called, junk email को और क्या कहा जाता है? स्पैम, स्पूफ, स्निफर स्क्रिप्ट या फिर स्पूल। चलिए, तो आंसर इस केस में क्या होगा? इस केस में आंसर होगा आपका स्पैम, स्पैम मेल्स। ठीक है, जो अनवांटेड मेल्स होती हैं या जो रिस्की मेल्स होती हैं उसको ऑटोमेटिकली आपका जो मेल हैंडलर है वो स्पैम में डाल देता है। ठीक है, तो अगर आप जीमेल यूज़ करते हो तो जीमेल पे जहाँ पर साइड बार में आप देखोगे इनबॉक्स के नीचे एक स्पैम मेल का ऑप्शन भी होता है। कई बार यूजफुल मेल्स भी गलती से स्पैम मेल में चली जाती हैं। ऑलराइट, तो स्पैम मेल या फिर जंक ईमेल हम उसको बोलते हैं। आंसर होगा ए।
Now last question, last question पूछ रहा है Microsoft Office is an example of Microsoft Office, जिसमें आपका M S Word, M S PowerPoint और ये सारे सॉफ्टवेयर्स आ जाते हैं। तो ये किसका एग्जाम्पल है? क्लोज्ड सोर्स सॉफ्टवेयर का, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर का, हॉरिजॉन्टल मार्केट सॉफ्टवेयर का, या फिर वर्टिकल मार्केट सॉफ्टवेयर का? क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ठीक है, जनरल क्वेश्चन, जनरल क्वेश्चन है, लेकिन हमें नहीं पता होता। हम एम एस ऑफिस अपनी रेगुलर लाइफ में यूज करते हैं, पर हमें इस चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं होती। तो आंसर इस केस में क्या होगा? आंसर इस केस में होगा आपका option C, horizontal market software. अब ये हॉरिजॉन्टल मार्केट सॉफ्टवेयर होता है क्या, ये देख लेते हैं। तो हॉरिजॉन्टल मार्केट सॉफ्टवेयर बेसिकली वो सॉफ्टवेयर होते हैं जिनको आप वाइड रेंज ऑफ इंडस्ट्रीज में यूज कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल पावर पॉइंट है, पावर पॉइंट बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस में भी यूज होता है स्लाइड प्रेजेंटेशंस बनाने के लिए, ठीक है, इन्वेस्टर्स को प्रेजेंटेशन देने के लिए। पावर पॉइंट को मैंने भी यूज किया है अपनी स्लाइड्स बनाने के लिए, जिससे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो एजुकेशन में भी यूज हो रहा है। यानी कि मल्टीपल इंडस्ट्रीज में जो है आपका हॉरिजॉन्टल सॉफ्टवेयर यूज होता है। Vertical software on the other hand कौन सा होता है जो सिर्फ एक स्पेसिफिक इंडस्ट्री या एक स्पेसिफिक एरिया में यूज हो सकता है। जैसे टेली, टेली जो है, अब टेली को आप सिर्फ अकाउंटिंग के लिए यूज कर सकते हो, टेली के मल्टीपल पर्पसेस नहीं है, टेली को सिर्फ और सिर्फ अकाउंटिंग के लिए ही यूज किया जा सकता है। हॉरिजॉन्टल मार्केट सॉफ्टवेयर को आपका प्रोडक्टिविटी सॉफ्टवेयर भी कहा जाता है, ये भी आपने जो है दिमाग में रखना है। ओके, चलिए तो ठीक है दोस्तों, अभी के लिए पांच क्वेश्चंस हमारे हो गए हैं, और भी क्वेश्चंस आपको मिलते रहेंगे। सब्सक्राइब जरूर कर लेना है चैनल को और शेयर जरूर करना है चैनल को। बहुत से बच्चे कमेंट करते हैं कि सर बड़ी मुश्किल से हमें ये वाला कंटेंट मिला है, तो और भी बच्चों के साथ आपने शेयर करना है, ये नहीं सोचना कि मैं क्यों शेयर करूँ। और सब्सक्राइब इसलिए करना है ताकि रेगुलर अपडेट्स आपको मिलते रहें, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारा कंटेंट आने वाला है अगले एक महीने में, तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप इसको सब्सक्राइब करें। कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं या मेल कर सकते हैं SEEKHSHIT at the rate Gmail dot com पर, या फिर आप कॉल कर सकते हैं nine zero four one two double four six eight nine पर। तो मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye.